नामकरण की आवशक्ता इवं प्रक्रिया किसी भी जीव का वर्गी करण में इस्थान निर्धारित करके उसे एक निश्चित नाम देना नामकरण कहलाता है किसी भी वस्तू या जीव को विभिन छेत्रों में इस्थानी भाशावा बोली के अनुसार पुकारा जाता है गर्था अंग्रेजी में potato कहा जाता हैं एक ही वस्तू के इतने सारे नाम से पहचानने में असुविधा होती है इसी असुविधा को देखते हुए लीनियस ने जीवों के ऐसे नाम आवशक्ता महसूस की जिसे सारे संसार में एक ही नाम से पुकारा जाए इन नाम को उन्होंने व्यज्ञानिक नाम कहा जिसमें प्रतेग जीव का नाम दो शब्दों में रखा जाता है जिसमें दुई नाम पध्धती कहा जाता है इस पध्धती में पहला प्रतेग जीव के न नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी के बड़े अक्षर से तथा अन्य अक्षर छोटे लिखे जाते हैं जाती का नाम अंग्रेजी के छोटे अक्षरों से लिखा जाता हैं तीसरा वंश तथा जाती के नाम को तिर्शे अक्षरों इटैलिक में लिखा जाता हैं यदि ये नाम स राना टाइग्रिना, शेर, पैंथेरा लियो, गौराया, पासर डोमेस्टिक, मनुष्य होमो सेपियन्स समय समय पर प्रकृति में प्रजातियों के विलूपती एवं नई नई प्रजातियों का विकास एक सतत चलने वाली प्रकृतिया है इसे कारण वर्गे करण की कोई भी एक प्रणाली सभी जीवों को सीमा बद्ध नहीं कर सकती विटेकर के पात जगत पधती के विक्सित होने के बाद भी कई नई प्रणालिया भी आती रही है ऐसा प्रतीत होता है कि पात जगत प्रणाली भी ग्याद जय विविद्धा को समेटने के लिए अपर्याप्त हैं क्योंकि जैसे जैसे नए नए जीवों की खोज होती रहेगी और जय विविद्धा के आयाम बदलते जाएंगे वैसे वैसे ही वर्गी करण के आधार भी बदलते जाएंगे एवं वर्गी करण का स्वरूप भी हमने सीखा प्रकृती में विविद्ध प्रकार के पदार्थ वजिव पाय जाते हैं गुणों में समान्ता के आधार पर समूह बनाने की प्रक्रिया समूही करण कहलाती है व्यज्यानिकों ने जीवों में उनमें पाई जाने वाली समान्ताओं इवं विभिन्दताओं के आधार पर वर्गिकृत किया है वर्गी करण जीवों की विविधता वसमानता को स्पश्ट करने में सहायक होता है प्रकृती में विभिन जीवों का एक साथ सरलता सुगमता से क्रमबद अध्यन करने के लिए वर्गी करण की आविशक्ता होती है लीनियस ने संपूर्ण जीव जगत को दो जगत पादब जगत एवं जन्तु जगत में विभाजित किया है जीवों को पाद जगत में वर्गी कृत करने के लिए निम्नलिकित आधारों को ध्यान में रखा गया है पहला केंदरक जिल्ली की अनुपस्थिती व उपस्थिती प्रोकेरियोटिक एवं यूकेरियोटिक दूसरा जीव का शारिरिक संगठन एक कोशिकिय व बहु कोशिकिय तीसरा पोषण विधी स्वपोशी व विशंपोशी उपरियुक्त आधार पर सभी जीवों को पात जगत में बाटा गया है पहला मोनेरा, दूसरा, प्रोटिस्टा, तीसरा, फंजाई, चोथा, प्लॉन्टी, पाच्वा, एनिमेलिया जीवों के शरीर की रचना में बढ़ती हुई जटिलताओं के आधार पर इन्हें आगे और क्रमिक रूप से वर्गों में रखा गया है जीवों में पाय जानने वाले विभिन लक्षन वर्गी करण के पदानुक्रम को निर्धारित करते हैं केरुलस लीनियस ने दूई नाम पद्धती का प्रतिपादन किया जिसमें जीव को व्यग्यानिक नाम दिया जाता है इसमें जीव का नाम दो शब्दों में होता है पहला वन्ष या जीन्स का और दूसरा जाती या स्पिशीज का ने ने जीवों की खोज एवं जय विवीदिता के बदलते आयाम के अनुसार वर्गी करन का आधार एवं सरूप बदलते रहेगा